अपर कश्मीर के मुद्धे पर भारत ने आतंग परस्त मुल्ख पा किस्तान को ऐसा आइनन दिखाया कि अब वो कश्मीर की मावली में सपने विबिवी नहीं सुचेगा दरसल पाकिस्तान की विदेश मंत्री शाह मैमूद कुरेशी अपने साजीसों के हिस्सेदार यार यानी चीन के पास पहुँचे हुए थे इस दौरान कुरेशी ने चीनी विदेश मंत्री वांगी के सामने कश्मीर का मुद्दा उठाया और फिर क्या था भारते विदेश मंत्राले की तरफ से तुरंत इस मुद्धे को लेकर कड़िया पत्ती जाहिद तो करी दी गई लेकिन इस बार भारत ने ये भी कह दिया है कि पाकस्तान और चीन भारत के किसी भी आंत्रिक मामलों में दखल ना दे तो उनके लिए अच्छा होगा विदेश मंत्राले के प्रवक्ता नुराक श्रिवास्ताव ने काया है कि भारत उमीद करता है कि संबंदित पक्ष भारत के आंत्रिक मामलों में हस्तक शेप नहीं करेंगे भारत पहले ही किसी तरह की जम्मो कश्मीर के संदर्ब में चीन-पाकिस्तान विदेश मंत्रियों की रणनीतिक वारता और संयुक प्रेस कॉन्फरेंस में दिये गए बयानों को सिर्ये से खारिच करता रहा है। केंदर शासत, प्रदेश, जम्मो कश्मीर पूरी तरह से भारत का अंतरिक मामला है। इसलिए भारत की उमीद कर रहा है कि संबंदित पक्ष उनमांगलों में हस्तक शिप महीं करेंगे। किया हुआ है। प्योके में किसी भी देश त्वारा यथा इस्तिती बदलने वाले किसी भी कारवाई का भारत विरोध करता है। के तहत इस मामले को सुल्जाना चाहिए। शायद साउदी अरब से कारे जाने के बाद पाकिस्तान और भी ज्यादा सद्वे में चला गया है। तो अभी तो वो अपने यार यानी चीन की गोद में जाकर फुपकारी मार रहा है। लेकिन ये हिंदुस्तान है नया हिंदुस्तान। साजिशों का बुरा रखने वाला चीन हो या फिर हाथ में कटोड़ा रखने वाला पाकिस्तान। भारत ऐसे ही दोनों देशों की हर साजिश पर पानी फिरना बखुबी जानता है। ब्यूर रपार्ट भारत ता